हरे कृष्णा। आज हम डिस्कस करेंगे meditation क्या है पार्ट 2। पहले पार्ट में हमने डिस्कस किया कि कैसे हमारी ज़िंदगी के तीन पहलू हैं। आंतरिक ज़िंदगी, इंटरनल लाइफ में या तो हम हमेशा focus कर रहे होते हैं हमारे शरीर और इंद्रियों को आनंद देने का सोचते रहते हैं, या हम सोचते हैं अपने प्रॉब्लम्स के बारे में। So either we live in the body and senses space, शरीर और इंद्रियों के स्पेस में हम रहते हैं, या मन बुद्धि अहंकार के स्पेस में हम रहते हैं, या तीसरा है आत्मा, शेल्टर, जहां पर हम आश्रय अनुभव कर रहे हैं, peace, connection with the Lord. तो ये तीनों स्तर में meditation की परिभाषा अलग-अलग है। आज हम डिस्कस करेंगे कि आत्मा के स्तर पर meditation की परिभाषा क्या है और कैसे जब हम आत्मा के स्तर पर आध्यात्मिक हार्ट, स्पिरिचुअल हार्ट के लेवल पर जब हम meditation करते हैं तो कैसे we experience completeness in life. तो जैसे देखिए, अगर आप हेलीकॉप्टर में हैं तो आपको नीचे का जो पूरा सीनरी है वो क्लियर दिखता है। अगर कोई सैनिक युद्ध कर रहा है शत्रु से और अगर उसने शत्रु को मार गिरा भी दिया और वो खुशी मना रहा है, पर उसे पता नहीं कि शायद शत्रु, उसका एनिमी शायद पीछे से आ रहा हो, साइड से आ रहा हो, क्योंकि हमें क्लियर विजन नहीं आता। पर अगर आप हेलीकॉप्टर के ऊपर हैं तो आपको एरियल व्यू मिलता है, आपको समझ में आता है कि पूरा सीन क्या है और एनिमी कहाँ पर है। तो जो एरियल व्यू है इस वर्ल्ड में, उसी प्रकार हमारे आंतरिक ज़िंदगी में भी हमें एरियल व्यू चाहिए। हम जानना चाहते हैं कि मेरे लाइफ में क्या हो रहा है, मेरा मन क्या कह रहा है, what are my feelings, मेरे नीड्स क्या हैं, मेरे डिज़ायर्स क्या हैं। और जब हम अपने आप को अपने मन से अलग करते हैं और हम राइज करते हैं, हम ऊपर जाते हैं अपने मन से, तो उसे कहते हैं स्पिरिचुअल meditation. जब तक हम केवल ब्रीदिंग कर रहे हैं या केवल मन को ठंडा कर रहे हैं, मन को रिलीफ दे रहे हैं, तो हमारा meditation लोअर लेवल पे है। पर जब अगर हम माइंड से ऊपर जा सकते हैं तो वो है स्पिरिचुअल meditation, और उसमें एक स्पिरिट ऑफ डिटैचमेंट भी आता है। और इसको समझने के लिए एक कथा आती है पुराणों में कि एक व्यक्ति गए साधु के पास। उन्होंने कहा कि मेरे जीवन में बहुत चिंताएं हैं, बहुत परेशानियां हैं, आप प्लीज़ मुझे हेल्प कीजिए। तो उसके गुरु ने कहा कि एक मुट्ठी नमक लेके आओ। तो नमक लेके आया। फिर गुरु ने कहा उसे कि ये नमक एक ग्लास पानी में डालो, तो उसने डाला। फिर गुरु ने कहा इसे अभी पियो तुम, तो उसने पिया। बहुत तकलीफ हुई उसे पीने में। तो गुरु ने कहा कैसा लगा पानी का स्वाद? उसने कहा बहुत कड़वा है, बहुत तकलीफ हुआ, नहीं पी पाया मैं। तो गुरु ने कहा अभी वापस मुट्ठी लो नमक का। उसने लिया। फिर उसे ले गए वो गुरु, और उसने कहा, वो गुरु ने कहा उससे सामने जाकर एक बहुत अच्छा तालाब था जहाँ पे झरना भी था, पानी बह रहा था। तो संत ने कहा उस व्यक्ति से कि आप ये नमक को इस झरने में डालो, इस तालाब में डालो। तो उसने डाल दिया। फिर वो साधु ने कहा अब इसका पानी पियो तुम। तो उसने पानी पिया। फिर गुरु ने कहा कि अब कैसा लगा? तो उस व्यक्ति ने कहा कि पानी तो बहुत स्वादिष्ट है। तो फिर उस साधु ने उस व्यक्ति को समझाया कि जो नमक है, मुट्ठी भर का नमक, हम सबके ज़िंदगी में ये चिंताओं का प्रतीक है। हम सबके जीवन में, लाइफ में टेंशन है, हर एक व्यक्ति के जीवन में, चाहे वो संन्यासी हो, गृहस्थ हो, वानप्रस्थ हो, ब्रह्मचारी हो, अनमैरिड हो, मैरिड हो, हर एक के लाइफ में अपने अपने माइंड में प्रॉब्लम्स रहते हैं। पर आपको ये सोचना है कि क्या आपको अपना माइंड को एक ग्लास जैसा सीमित रखना है या उसको एक्सपैंड करना है, उसको एनलार्ज करना है एक तालाब जैसा। अगर हम अपने मन को लिमिटेड रखते हैं, अपने कैपेसिटी, इंटरनल कैपेसिटी को लिमिटेड रखते हैं, तो छोटे से प्रॉब्लम भी जो है हमारे लाइफ में हमको बहुत तकलीफ देंगे। पर अगर हम अपने इंटरनल जो हमारा कैपेसिटी है, माइंड, इंटेलिजेंस, ईगो और हार्ट का जो स्पेस है, अगर हम उसको बढ़ाते हैं तो जो प्रॉब्लम्स है, वो नमक जैसे जो प्रॉब्लम्स हैं, वो एक तालाब में गिरने जैसा हो जाएगा। जब एक मुट्ठी नमक एक तालाब में गिरता है तो उस तालाब के पानी पर कोई असर नहीं पड़ता। उसी प्रकार जब हम अपने इंटरनल कैपेसिटीज़ को बढ़ाते हैं, जैसे अगर कृतज्ञता एक्सप्रेस करते हैं, ग्रैटिट्यूड का लाइफ, हमेशा दूसरों को अप्रिशिएट करना, दूसरों की अच्छाइयों को देखना, अगर हम इस तरह की ज़िंदगी जी रहे हैं तो हमें प्रॉब्लम्स जो इस जगत में सबके लिए है, कॉमन है, पर वो प्रॉब्लम्स हमें उतना इफेक्ट नहीं करता। और ये जो ग्रैटिट्यूड अप्रिसिएशन है, ये स्पिरिचुअल meditation का हिस्सा है। इसलिए हम देखते हैं कि इस जगत में भी लोग जो स्पिरिचुअल लाइफ जी रहे हैं, जैसे भक्ति के मार्ग पर हैं, वो शायद बैठ के छः छः घंटा ध्यान नहीं करते हैं, पर वो भी meditation कर रहे हैं क्योंकि उनकी ज़िंदगी meditation है। जैसे मैं एक व्यक्ति को जानता हूँ जो 90 साल के हैं, पिछले 50-60 साल से वो भक्ति कर रहे हैं। वास्तव में उनकी पूरा लाइफ उन्होंने एक प्रामाणिक भक्ति के ढंग से जिया है। तो उनके घर में बहुत सारे यज्ञ चल रहे थे उनके नाइन्टीएथ बर्थडे के दिन, पाँच छः प्रकार का यज्ञ चल रहा था, बहुत सारे होम अनुष्ठान चैंटिंग चल रहा था। तो मैंने उनको जाके पूछा कि आप ये सब यज्ञ क्यों कर रहे हो? तो उन्होंने बहुत अच्छा उत्तर दिया। उन्होंने कहा मैं अभी 90 साल का हो गया हूँ, मैंने बैठ के सोचा बचपन से मुझे आज तक क्या-क्या गिफ्ट्स मिला है भगवान से, और मैंने जब सोचा और जब मैंने रियलाइज़ किया कि मुझे इतने सारी चीज़ें मिली हैं, तो मैंने सोचा कि मुझे ग्रैटिट्यूड, मुझे कृतज्ञता, आभार व्यक्त करना है, इसके लिए मैंने ये ऑर्गेनाइज किया है। तो जो भी सारे यज्ञ अनुष्ठान चल रहे हैं, कीर्तन चल रहा है, ये केवल ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करने के लिए। तो आप देखो कि इस व्यक्ति की जो पूरी ज़िंदगी है वो एक meditation है।
जैसे एक बार गुजरात में अर्थक्वेक हुआ था 20 साल पहले, भूकंप आया था और लोग बहुत पीड़ित थे, लोग मर रहे थे, लोग बहुत परेशान थे, रो रहे थे। पर उसमें भी हमने देखा, वो टीवी में दिखा रहे थे कि एक माता जी रो रही है, बहुत उसको वेदना हो रही है, उसका घर पूरा टूट गया भूकंप में, पर वो रोते रोते भगवान का नाम भी ले रही है। हालांकि दुख है, परेशानी है, पर वो एक प्रकार का कनेक्शन, आश्रय भी अनुभव कर रही है। तो ऐसे जो लोग हैं जो भक्ति के मार्ग को अपनाते हैं, उनका पूरा लाइफ एक meditation होता है, जहाँ पर अलग-अलग प्रकार के लहरें आती हैं, कभी खुशी, कभी गम, कभी खुशी, मोस्टली गम। अधिकांश समय हमारे जीवन में तकलीफ आती है, पर अगर हम अपने लाइफ को meditation बनाएंगे, अर्थात meditation का बेसिकली सिंपल डेफिनेशन ये है कि जब हम अपने बॉडी एंड सेंसेस के स्पेस और अपने माइंड के स्पेस से परे उठते हैं, जब हम ऊपर जाकर, basically when we live in the space of the soul, जब हम आत्मा के स्पेस में रहते हैं, उसे meditation कहते हैं। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.